हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास 11, क्लास 11 चैप्टर हमारे पास है 6, चैप्टर 6 की मिस्लैनिया से एक्सरसाइज, देखो, क्वेशन नूम्बर फॉस्ट है चैप्टर है लीनियर इनिक्वैलिटी, अब पूरा चैप्टर हमने इसी के बारे में पढ़ा है, अब हम मिस्लैनियस एक्सरसाइज में इसके सभी एक्सरसाइज का यूज है, वो पढ़ेंगे कैसे, देखो, first है, solve the inequality, inequality को solve करेंगे, हमें एक inequality दे रखी है, जिसके अंदर क्या दे रखा है, कि 2 less than is equal to 3x minus 4 होगा, less than is equal to 5, हमें एक condition दे रखी, इसको apply करके देखते हैं, सब प्लस कर देंगे, तो क्या लिखेंगे, 3x minus 4 plus 4, इदर भी हमने plus 4 कर दिया, इदर भी कर दिया, 2 plus 4 हो जाएगा, और इदर क्या आजेगा, 5 plus 4 हो जाएगा, इदर 2 plus 4, 6 हो जाएगा, ये 4 से 4, cancel, 3x हो जाएगा, इदर 5 plus 4, 9, अब पूरे को क्या करेंगे, divided by 3 कर देंगे, त 3, 3, 0, 9, तो अब हमारे पास जो x की value आएगी, वो क्या आएगी, 2 के equal आएगी, या 2 से greater आएगी, बट 3 से वो मेशा क्या आएगी, लेस आएगी, तो हम क्या बोल देंगे, कि जो भी हमारे पास value आएगी, वो 2 या 2 से बढ़ी आएगी, और 3 या 3 से छोटी value आएगी, तो solution set इस का क्या बन जाएगा, 2, 2, 3, 2 और 3 के बीच की जो value है, वो आएगी, इसके अंदर, 2 और 3 बी include है, इसलिए equal दे रखा था में, यह minus 3 है, अगर हम इस minus 3 को 10 है, तो पूरे को divide करेंगे, minus 3 से, क्या आजएगा, minus, sorry, 6 by minus 3, less than is equal to minus 3 by minus 3, 2x minus 4, less than is equal to 12 by minus 3, इसको cancel कर देंगे, minus 2 आजएगा, जब इसको cancel कर देंगे, 2x, minus 4 बचेगा, और इसको cancel कर देंगे, तो क्या आजएगा, minus 4, और जब भी हम किसी भी negative number से multiply यह, divide करते हैं, तो sign change होते हैं हमारे पासे, less than का greater than होजएता, और greater than का less than होजएता है, तो हमारे पास minus 4 है, minus 4 को 10 है, तो क्या करना पड़ेगा, plus 4, तो इधर क्या आजएगा, adding 4, adding 4 कर देंगे, तो क्या आएगा, minus 2 plus is, 4 आजएगा, greater than is equal to, 2x minus 4 plus 4, greater than minus 4 plus 4 यह मारे पास क्या आ जाएगा 2 और greater than is equal to 2x greater than 4 में से 4 गटा देंगे क्या आ जाएगा 0 तो dividing by 2 कर देंगे 2 by 2 आ जाएगा इदर 2x by 2 और तिर 0 by 2 अब 2 से 2 cancel होके क्या आ जाएगा 1 आ जाएगा और यह क्या आएगा x और yes it is 0 तो हमारे पास solution set क्या आ जाएगा कि इसकी value क्या इन्होंने दे रखा है कि 0 से बड़ी होगी और 1 से हमारे पास क्या होगी less होगी तो 1 से less होगी और 0 से बड़ी होगी तो क्या लिख देंगे कि हमारे पास इसका solution set क्या आएगा 0 से बड़ी आएगी बटवन से छोटी आएगी तो इसलिए हमने यहां equal का sign नहीं था है इसलिए हमने कैसी लगाई bracket change कर दी ठीक है next है हमारे पास question number 3 solve the inequality minus 3 हमारे पास एक inequality दे रुखिए सबसे पहले यह हमारे पास जो inequality दे रुखिए इस inequality को solve करने के लिए हमने क्या किया कि प्लस 4 है इसको अटाना है प्लस 4 को अटाना है तो माइनस 4 कर देंगे बोट साइड से तो क्या लिखेंगे subject 4 बोट साइड से माइनस 3 माइनस 4 हो जाएगा sign is it is 4-7x by 2-4 इदर भी 18-4 4 से 4 cancel हो जाएगा माइनस 4 माइनस 3 माइनस 7 और यह क्या हाय एक माइनस 7x by 2 और यह इस it is 14 18 में से 4 गया 14 अब 2 को खتم करना है तो क्या कर देंगे multiply by 2 तो क्या आजएगा माइनस 7 multiply 2 और इसमें माइनस 7x by 2 multiply 2 किसमें क्या आजेगा 14 multiply 2, 2 से 2, cancel 7, 2 जा minus 14, यह Z is minus 7 X आजेगा 14 multiply 2, अब minus 7 को 10 तो minus 7 से divide कर देंगे, dividing by minus 7, तो minus 14 by minus 7, minus 7 X by minus 7, or 28 by minus 7, अब इसको cancel कर देंगे तो क्या आजेगा 2 आजेगा, और इसको cancel कर देंगे तो Z is X रहेगा, और इसको कर देंगे minus 4, but negative से जब हमने divide किया तो सभी के sign change हो जाएंगे, तो हमारे पास इसके value क्या आएगी, कि हमारे पास इसके value आएगी, वो 2 less than is equal to X, greater than is equal to minus 4 आजेगी, तो इसको हमने change कर दिया, क्यों, क्योंकि हमारे पास जब हमने इसको divide किया था, तो sign change करना है, sign change करके हमने क्या बोल दिया, कि इसकी जो value आएगी, वो minus 4 से बढ़ी आएगी, बट 2 से छोटी value आएगी, तो इसको हम ऐसे लख देंगे, कि minus 4 से 2 तक की values, next हमारे पास question number 4, solve the inequality minus 15, less than 3, X minus 2 by 5, less than is equal to 0, अब यह दे रखा है, कि इसकी जो भी value आएगी, वो हमारे पास क्या आएगी, कि minus 15 से तो हमारे पास छोटी value आनी चाहिए, minus 15 से तो बड़ी value आनी चाहिए, बट 0 से less आनी चाहिए, 0 से less आनी चाहिए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले solve करना पड़ेगा इसको कि x की value क्या होनी चीए तो क्या करेंगे ये by में 5 है 5 गो 10 है तो multiply करना पड़ेगा multiply 5 all sides all sides 5 से multiply कर दें minus 15 multiply 5 ये as it is और 5 multiply कर देंगे और इधर 0 multiply 5 5 से 5 cancel 15 5 जा minus 75 ये as it is आजेगा 3 x minus 2 और ये 0 के और 5 के multiply 0 अब divided by 3 कर देंगे divided by 3 करेंगे तो क्या हैगा minus 75 by 3 और 3 into x minus 2 by 3 3 से 3 cancel हो जाएगा और 0 by 3 यहां क्या बचेगा इससे cancel करेंगे 25 आजेगा minus 25 इदर आजेगा x minus 2 और इधर 0 minus 2 को खतम करना है तो plus 2 करेंगे adding to all sides सभी sides to add कर देंगे minus 25 plus 2 और इधर क्या आजेगा x minus 2 plus 2 और इधर 0 plus 2 2 से 2 cancel हो जाएगा यह क्या है minus 23 और इधर क्या आजेगा 2 तो हमारे पास जो value वह क्या आएगी हमारे पास value आएगी कि 23 से तो बड़ी value आएगी बट्टू से चोटी value आएगी तो 23 से बड़ी क्या आजेगी 22, 21, 20 ऐसे negative और positive में कहा तक आएगे 2 तक है तो इसलिए क्या आजेगी minus 23 to 2 तक next है हमारे पास question number 5 minus 12 और less than 4 minus 3x by minus 5 greater than equal to 2 अब सबसे पहले इसको solve करना है तो minus minus क्या हो जाएगा plus हो जाएगा यह as it is रख लिया सबसे पहले हमने 4 को गटाना है तो minus कर देंगे subtract 4 all sides इदर आएगा minus 12 minus 4 इदर आजेगा 4 plus 3x by 5 minus 4 इदर 2 minus 4 4 से 4 cancel हो गया 12 minus 4 के आएगा minus 16 इदर 3x by 5 और इदर minus 2 2 minus 4 के आजेगा minus 2 आजेगा फिर हमें 5 को 10 है तो multiply by 5 कर देंगे तो minus 16 multiply 5 3x by 5 multiply 5 और minus 2 multiply 5 यह क्या आजेगा minus 80 आजेगा और इदर क्या आजेगा 3x आजेगा और 5 2 जा minus 10 dividing by 3 कर देंगे dividing by 3 करेंगे तो minus 80 by 3 3x by 3 और minus 10 by 3 3 से 3 cancel कर देंगे तो मारे पास जो x की value हो वो क्या आजेगी minus 80 by 3 जो मारे पास x की value हो वो हमारे पास आई कि इसकी जो less than is equal to 3x plus 11 by 2 less than equal to 11 सबसे पहले 2 को खतम करना है तो क्या करेंगे multiply by 2 इसको इधर लेगे आएंगे तो 7 multiply 2 as it is 3x plus 11 by 2 multiply 2 और 11 multiply 2 2 से 2 cancel हो जेगा 7 2 जाब 14 और यह क्या आजेगा 3x plus 11 yes it is 22 अब इधर से क्या खतम करना है plus 11 को 11 को खतम करना है तो minus कर देंगे 14 minus 11 3x plus 11 minus 11 और 22 minus 11 11 से 11 cancel हो जाएगा 14 में से 11 जाएगा क्या आएगा 3 आएगा और यह as it is 3x आजेगा और इसमें से minus कर देंगे 11 जब हम डिवाइड करेंगे इसको 3 से 3 by 3 और 3x by 3 11 by 3 से यह cancel हो जाएगा क्या आजेगा 3 से 3 cancel होके 1 आजएगा और X और यह क्या आजए 11 by 3 तो इसकी value क्या आएगी या तो 1 होगी या 1 के equal होगी या 11 by 3 से छोटे 1 या 1 से बढ़ी होगी और 11 by 3 से छोटे होगी तो हमारे पास solution सेट के आएगा 1 से 11 by 3 तक नेक्स्ट है हमारे पास question no.7 हमें एक inequality दी हुए है उसको solve करना है और graphically उसको number line पर show करना है फर्स्ट हमारे पास क्या है 5X plus 1 greater than minus 24 कि इसकी जो भी value आएगी वो minus 24 से greater आएगी and 5X minus 1 less than 24 solve करेंगे दोनों in equality को इधर से in equality क्या आएगी 5X plus 1 greater than minus 24 है plus 1 को टाना है तो minus कर देंगे दोनों side 5X plus 1 minus 1 इधर minus 24 minus 1 इधर से क्या आजेगा cancel होगे 5X और इधर क्या आजेगा minus 25 फिर 5 से divide कर देंगे तो इधर क्या आजेगा XM और इधर क्या आजेगा minus 5 आजेगा तो X की जो value हो मारे पास क्या आजेगी X की value greater than minus 5 आजेगी इधर से हमारे पास condition क्या 5X minus 1 less than 24 तो minus 1 अटाना है तो plus कर देंगे 5X minus 1 plus 1 इधर 24 plus 1 आजेगा इससे ये cancel 5X greater than 25 इससे cancel कर देंगे तो क्या आजेगा 5 5 जा 25 sorry X हमारे पास क्या आजेगा less than 5 आजेगा तो हमारे पास value वो क्या आई कि minus 5 से बड़ी होगी बट 5 से छोटी होगी तो क्या हागी X हमारे पास कहां से कहां तक आगया minus 5 से 5 तक आएगा तो ये हमने apply करना था ये हमारे पास देर किती number line पे हमने draw कर लिया है ये हमारे पास 0 है center point 0 से इधर की side हम positive लेते इधर की side negative लेते हैं हमें क्या चीह है minus 5 से 5 तक है ये हमारे पास से minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 आगया ये point है और 5 का है ये point 5 आजाएगा तो यहां से लेके यहां तक की जो हमारे पास आएगी वो इस ग्राफिक लिए रिप्रेजेंटेशन होगी इसको हम ड्रो कर देंगे यूजenders माइनस फाइव से एसे थोड़ा सा डार करके फाइव मेर्न इसकोum पास मैंने पहले पताया था यह जो सरकल है अगर इकवल का और हुरा का साइन होगा तो इनसोचल को फील कर देंगे और इककवल का साइन निया तो यह सरकल फील करेंगे एज़ेटे सरकल छोड़ देंगे इन दोनों में नंबर्स पेज हो हमारा इसी तरह नेक्स है कोशियन नंबर एट कंडिशन दे रखी है हमें 2x माइनस से 1 greater than sorry less than x plus 5 and 3x plus 2 greater than 2 minus x solve करेंगे सबसे पहले अंदर किया 2x minus 2 आजएगा less than x plus 5 2x minus 2 है x को इदर लेके आएगे तो minus होना चाहिए तो दोनों साइड minus कर देंगे 2x minus 2 minus x इदर x plus 5 minus x x से x cancel हो जाएगा और इदर 2x में से x जाएगा x minus 2 इदर क्या आया 5 फिर minus 2 को खतम करना है तो plus 2 कर देंगे x minus 2 plus 2 5 plus 2 इससे 2 से 2 cancel हो गया क्या आजएगा x आजएगा इदर 5 plus 2 7 आ गया तो मारे पास x क्या आजएगा less than 7 इसी तरह जब दूसरी condition क्या है 3x plus 6 है और greater than 2 minus 6 है तो minus x है तो plus कर देंगे दोनों साइड 3x plus 6 plus x है और इदर 2 minus x plus x से x cancel हो जाएगा 3 plus 1 4x plus 6 है greater than 2 6 को अटार्ण है तो 4x plus 6 minus 6 2 minus 6 6 से 6 cancel हो जाएगा 4x है और इदर 6 में से 2 घटा देंगे minus 4 और जब 4 से divide करेंगे तो क्या आजएगा x हमारे पास क्या आजएगा greater than है minus 1 आजएगा तो हमारे पास क्या आया कि x की value minus 1 से बड़ी होगी बद x की value 7 से जोटी होगी तो कहां से कहां तक minus 1 से 7 हमने नमबर लाइन पे ड्रोग गया इदर positive नमबर इदर negative नमबर है जीरो है तो इदर क्या हो गया minus 1 से लेके हमें कहां तक ड्रोग करना है 7 तक है तो यह minus 1 का है यह 7 का circle है और इनके बीच की जो लाइन उसको ऐसे ट्रोग करके दिखा देंगे यह हमारे पास क्या आया minus 1 से 7 next है हमारे पास question number 9 3x minus 7 greater than 2 into x minus 6 और 6 minus x less than 11 minus 2x अब हम इजो conditions दे रहे हैं उनके according अगर हम कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आएगा कि इसकी जो value आएगी पहले solve करेंगे 3x minus 7 इसको multiply कर देंगे 2x minus 12 फिर 2x को खतम करना है minus 2x minus 2x इदर क्या आजाएगा 2x से 2x cancel हो जाएगा इदर क्या आएगा 3x में से 2x जाएगा x आजाएगा इदर minus 12 फिर 7 को खतम करना है तो minus 7 है इदर भी plus 7 7 से 7 cancel हो जाएगा इदर x आजाएगा इसमें से minus कर देंगा minus 5 तो जो x की value आएगी वो क्या आएगी हमारे पास minus 5 से बढ़ी आएगी minus 5 से बढ़ी आएगी इदर से देखते हैं कि क्या आएगी हमारे पास 6 minus से x is equal to क्या है opposite side क्या है 11 minus 2x minus 2x को खतम करेंगे तो plus कर दिया 6 minus x plus 2x plus 2x 2x से 2x cancel 6 plus x आजाएगा 2x में से x अटा देंगे 6 plus x से फिर 6 को खतम करना है तो minus 6 minus 6 से 6 से 6 cancel x आजाएगा और 11 में से 6 से जाएगा 5 तो यहां पर हमारे पास condition क्या आगी कि x की value greater than minus 5 और x की value greater than 5 अब minus 5 से भी बड़ी और 5 से बड़ी दोनों में common क्या आजाएगा जो 5 से बड़ी होगी वो दोनों से बड़ी हो जाएगी तो हम क्या बोल देंगे x की value 5 से infinitive तक आजाएगी तो हमारे पास यह 5 है up to infinitive 5 पे circle लगा के up to infinitive के लिए draw करतेंगे next हमारे पास question number 10 5 इंटू 2x minus 7 minus 3 2x plus 3 less than is equal to 0 2x plus 19 less than is equal to 6x plus 47 इसको solve करेंगे 5 to 10 x minus 35 और इसको करेंगे minus 3 to 6 x minus 9 less than is equal to 0 10 x में 6 x जाएगा 4x minus 44 less than is equal to 0 अब यह मारे पास क्या है minus 44 को अटारना है तो पर दें plus इदर भी plus कर दिया इदर 20 से यह cancel हो जाएगा 4x है वो मारे पास क्या आजाएगा less than is equal to 44 अब 4 से divide कर देंगे तो x आजाएगा इदर क्या आजाएगा 11 तो x की जो value आएगी वो 11 से less आएगी तो क्या रिख देंगे x है वो less than is equal to 11 दूसरी हमारे पास condition क्या देर रखिये 2x plus 19 less than is equal to 6x plus 47 तो 2x plus 19 minus 6x कर दिया इदर भी minus 6x कर दिया इदर 6x से 6x से cancel हो जाएगा तो हमारे पास इदर क्या आए 2 minus 6 से minus 4x plus 19 अब minus 19 इदर कर दिया 47 minus 19 19 से 19 cancel minus 4x आजेगा इदर इसमेंद मारे इसमें minus करेंगे 28 अब minus 4 से divide कर देंगे तो क्या आएगा minus 4x by minus 4 less than is equal to 28 by minus 4 इसको cancel कर देंगे तो क्या आजेगा 7 आजेगा बट हम यह पास जब negative number से multiply यह divide करते हैं तो हमारे पास क्या अर्थिसाइन change होता है तो x की value वो क्या आजेगी greater than is equal to minus 7 हम उमारे पास condition क्या दे रखी है कि कोई जो भी value होगी वो x की जो value आएगी वो minus 7 से बढ़ी आएगी बट 11 से छोटी आएगी तो minus 7 से लेके 11 तक की जो numbers है उसको ऐसे draw कर देंगे और दोनों circles को feel करेंगे क्योंकि दोनों में equal का sign आ रखा तो हम इसको इसे draw करेंगे next है question number 11 a solution is to be kept between 68 degree ferniaite and 77 degree ferniaite एक solution है किस किस के बीच में है कोई भी हमारे पास temperature नों किया गया है वो 68 degree ferniaite or 77 degree ferniaite what is the range of temperature उस temperature के range find करेंगे in degree celsius degree celsius में if the celsius या ferniaite celsius को c से note कर रहे ferniaite को f से convention formula कि जो ferniaite है वो और celsius को convert करने का formula क्या है ferniaite is equal to 9 by 5 celsius plus 32 इसके equal है तो हमें क्या करना है कि 68 or 77 के बीच में रखनी है कि जो भी हमारे पास solution जो temperature वो 68 और 77 के बीच का रखना है तो क्या रख देंगे given condition हमारे पास क्या है 68 degree ferniaite इससे तो हमारे पास बढ़ा होना चीए बट 77 degree ferniaite से छोटा होना चीए तो क्या लिख देंगे कि ferniaite का हमारे पास 9 by 5 celsius 32 apply कर देंगे 68 greater than is equal to 9 by 5 celsius 32 और less than is equal to 77 इसकी जो value हो 68 से greater होनी चीए और इससे less होनी चीए प्लस 32 को अटाना है तो minus कर देंगे 68 minus 32 less than 9 by 5 celsius 32 minus 32 और इदर 77 minus 32 आज इससे cancel 36 आजेगे इसमें से minus करेंगे 9 by 5 celsius इदर इसमें से minus करेंगे 45 फिर 9 by 5 को अटाना है तो 5 by 9 से multiply कर दिया इदर 36 multiply 5 by 9 इदर भी 5 by 9 और इदर भी 5 by 9 9 से cancel कर देंगे 4 4 5 जा 20 इदर cancel करेंगे 5 से 5 9 से 9 9 से 5 पे cancel हो जाए 5 5 जा 25 तो हमारे पास जो celsius में temperature वो क्या आया 20 और 25 के बीच का temperature आया तो क्या आएगा 20 से greater होना चीए बढ़ 25 से less होना चीए next है हमारे पास question number 12 a solution of 8% boric acid 2B related by adding 2% boric acid solution to it हमारे पास solution है 8% boric acid 2B deleted by adding जिसके अंदर हमने add कर दिये क्या 2% boric acid solution the resulting mixture is 2B more than 4% जो resulting mixture आएगा वो 4% more जादा होना चीए but less than 6% और 6% से कम होना चीए boric acid if we have 640 liter of 8% solution अगर जो उमारे पास solution है उसका 8% 640 liter है have many liters of 2% solution will have to be added तो have many liters तो कितने liters उसके अंदर solution add करे 2% solution will have to be added उसको 2% solution बनाने के लिए कितना add करेंगे देखो कैसे let x liter of 2% boric acid solution be added to 640 liter अब उमारे पास x liter है और उसका जब हमने 2% boric acid मिला जिया तो वो किसके इकवल है 640 liter के of 8% boric acid solution और उसका कितने परसेंट है 8% boric acid solution के then total quality of mixture तो हो जो हमारे पास mixture उसके total quality कितनी हो जाएगे 640 liter plus x liter is equal to me कितना है 640 plus x liter आ गया total boric acid आ जाएगा उसके अंदर कितना आ जाएगा mixture करने के बाद 640 plus x है उसके अंदर तो हमने total boric acid mixture किया है तो इसको हमने convert कर दिया कैसे इसके लिए हमारे पास क्या दे रखा है कि 2% boric acid दे रखा है तो 2% को जब हम निकालेंगे किसका x का तो x का 2% कितना आ जाएगा 2x by 100 plus 8% किसका 640 का 640 का 8% दे रखा है तो 8% परसेंट आएगे by 100 multiply 640 0 से 0 cancel 2 5 जा 2 4 जा 8 2 से cancel कर देंगे 50 आ जाएगा x by 50 plus 8 4 और 64 की multiply 256 by 5 तो यह आगे हमारे पास total boric acid की condition अब देखो condition में नहीं क्या दे रखी है 2 तरह से दे रखी थी हमारे पास condition एक 4% के लिए और एक एक 6% के लिए और 4% condition क्या थी कि जो भी मारे पास mixture आएगा more than 4% है ज्यादा ज्यादा 4% but less than 6% boric acid और less than 6% boric acid होना ची है तो हमारे पास condition अप्लाई कर दें यह total mixture कितना है 640 प्लस X उसके उपर हमने कितना लगाया 4% और X by 50 है यह मारे पास निकाल दिया कि total boric acid हमारे पास किया X by 50 plus 256 by 5 और less than कितना दे रखी है था 6% तो 6 से less होना ची है तो apply कर देंगे 4 से cancel कर देंगे 25 आजएगा 640 प्लस X इधर हमने LCM ले लेंगे 50 और 50 के LCM लेके क्या आजएगा X प्लस 50 से जब इसको divide करेंगे 10 10 के और इसके multiply 2560 इसी तरह से इसको 50 आजएगा 50 as it is और इसके अंदर multiply कर देंगे तो क्या आजएगा 920 प्लस से 3 के और X की 3X इसको 25, 50, 50 अब हमें क्या कर दिया पूर एको 50 से multiply कर दिया तीनों में इधर क्या आजएगा 640 प्लस X multiply 50 और इसके भी multiply 50 इसमें multiply 50 50 से 50 cancel इधर भी cancel इधर करेंगे 2 पे cancel होगा 2 के और इसके multiply कर देंगे 640 multiply 2 1280 प्लस से 2X है इधर क्या है X प्लस 2560 और इधर क्या है 920 प्लस से 3X है अब हमें क्या करना है इसको गटाना है क्योंकि हमें X की value निकालनी है तो तीनों conditions के लिए अब हमार पास दो condition बन गई एक बार इसको ले लेंगे एक बार इन दोनों को ले लेंगे तो 1280 प्लस से 2X है और हमार पास X प्लस 2560 इसको जब हमने solve कर दिया दोनों को अलग अलग condition लेके चल पड़ें तो हमारे पास यह दे रखा है कि 1280 प्लस से 2X है वो less than होगा किस से less होगा X प्लस 2560 से तो पहले X को खतम करना है दोनों साइड माइनस कर देंगे 1280 प्लस 2X माइनस X इधर क्या आजएगा X प्लस 2560 माइनस X X से X कैंसल होजएगा इसमें से कर देंगे X आजएगा प्लस 1280 और इधर S it is अब माइनस 1280 को करना है तो माइनस कर देंगे इधर भी माइनस ये कैंसल होगे X आजएगा और इधर से माइनस कर देंगे 1280 तो हमारे पास X की वैल्यू क्या आजएगी कि X की जो वैल्यू है 1280 से less होनी चाहिए दूसरी कंडिशन क्या थे कि X प्लस 2560 ग्रेटर देन इससे ये कैंसल हो जएगा तो माइनस 2X प्लस 2560 माइनस कर देंगे ये प्लस है तो माइनस कर दिया इधर भी माइनस कर दिया इससे ये कैंसल हो जएगा माइनस 2X आजएगा इधर माइनस 640 फिर माइनस 2 से डिवाइड कर देंगे तो क्या आजएगा 320 से तो ज्यादा होना चाहिए और 1280 से कम होना चाहिए हमारे पास जो भी हमें mixture बनना है, so 2% boric acid solution must be more than 320 liter but less than 1280 liter next हमारे पास question number 13 how many liters of water will have to be added कितने liter water उसके अंदर add करना होगा to 11-25 liter of the 45% solution of acid अगर 11-25 liter के अंदर कितना add करना कि 45% solution हो जाए और facet गा so that the resulting mixture will be contained more than 25% but less than 30% जो भी हमें mixture मिलेगा वो 25% से ज्यादा होना चाहिए but 30% से कम होना चाहिए तो हमने क्या मान लिया, x liter of water to be added to हमने मान लिया कि इसके अंदर हमने x % x liter water मिला दिया 11-25 liter of 45% acid solution किसी भी solution किसी का भी 45% solution बनाने के लिए मिक्स कर दिया total quantity of mixer क्या आजएगी 11-25 plus x कर देंगे क्योंकि दोनों को मिलाने से बना है अब plus कर दिया 11-25 plus x आजएगा फिर हमें condition क्या दिर रखी है कि 25% से less होना चाहिए और 30% से 25% से greater होना चाहिए और 30% से less होना चाहिए दोनों के condition apply करेंगे फिर्स्ट में हमारे पास condition क्या आजएगे 45 by 100 multiply 11-25 plus 0 multiply x by 100 क्योंकि हमारे पास mixer 0 है तो हमारे पास इसके लिए condition क्या दिर रखी 25% से more ज़्यादा होना चाहिए तो 25% निकाल देंगे इसे total का end दूसरा क्या दे रखी है 30% से greater होना चाहिए तो ये condition apply कर दी और greater क्या आजएगा 30% से आजएगा अब इनको solve कर लेंगे तो हमारा पूरो 0 हो जाएगा तो क्या आजएगा 45 multiply 11-25 by 100 greater than होगा किस से 25 multiply 11-25 plus x by 100 और इदर हमारे पास क्या आजएगा 25 multiply 11-25 by 100 ये 0 हो गया less than 30 by 11-25 plus x by 100 अब इसको solve करेंगे कैसे 100-100 पूरों में से neglect कर दिया तो उपर क्या आजएगा 45 multiply 11-25 less than 25 greater than 25 multiply 11-25 plus से इसकी और इसकी multiply कर देगे 25x आजएगा इदर से भी ऐसे ही solve करेंगे इन दोनों की multiply और इसको करेंगे तो इन दोनों की multiply plus से 30x आजएगा solve करेंगे कैसे इन दोनों को solve करने के लिए हमें क्या इसको पूरे को अटायना है तो दोनों साइड इसको minus कर देगे 45 मनने multiply 11-25 minus कर दिया 25 multiply 11-25 इदर क्या है 25 multiply 11-25 इसमें से भी minus करना है और plus 25x है यह पूरा का पूरा cancel हो जाएगा और इदर भी हमारे पास क्या आजएगा 45 multiply 11-25 इसमें से यह minus करना है तो इदर भी और इदर भी दोनों साइड minus कर दिया इससे पूरा यह cancel हो जाएगा इसमें से minus करेंगे और इसमें से यह minus कैसे दोनों में से 11-25 कॉमन ले लेंगे क्या आएगा 45-25 और इदर कितना आजएगा 25x है इसमें से करेंगे तो 11-25 कॉमन ले लेंगे 45-30 आजएगा और यह क्या आजएगा 30x है अब इसको solve करने के 25 ए 25 को अटाना है तो divide कर देंगे क्या आजएगा 11-25 multiply इसमें से minus कर दिया 20 by 25 अब solve करेंगे 5-4 जाए 25-5 जाए 25 5 से कर देंगे 225-25 के और 4 के multiply क्या आजएगी 900 तो हमारे पास क्या आजएगी इसके की जो x की value हो वो 900 से लेस आनी चीए इदर से जब हमने value निकाली तो 11-25 इसमें से minus कर देंगे तो क्या आजएगा मारे पास यहां 15 आजएगा और divided by x इदर से आजएगा मारे पास 15 15 से cancel कर देंगे इसको कर देंगे 562.5 greater than x तो जो x की value होगी वो क्या आएगी 562.5 से बड़ी होनी ची और 900 से छोटी होनी ची तो हमारे पास जो mixer add गिया वो क्या आएगा 562.5 लेटर से ज़्यादा होना ची और 900 से कम होना ची नेक्स्ट है question number 14 IQ of a person is given by the IQ is equal to mentally age by chronological age multiply 100 where M A and C A are mental and chronological age if 80 से IQ हमारे पास क्या दे रुखा है greater than 80 and less than 140 IQ का दे दिया हमारे पास level for the group of 12 years old children 12 years old children find the range of their mental age उसकी जो mental age हो निकालने में कैसे देखो हमारे पास condition क्या देर क्या IQ के लिए कि greater than 80 or less than 140 हाना चीए तो 80 is that is रख दिया और IQ का हमारे पास क्या M A by C A multiply 100 C A हमारे पास chronological is क्या देर के 12 M A multiply 100 by 12 आजेगा और इदर 140 अब इसको solve करेंगे तो क्या आएगा 12 को खतम करना है तो क्या आजेगा 80 multiply 12 इदर M A by 12 multiply 100 multiply 12 इदर 140 multiply 12 ये cancel हो जेगा इसको multiply कर देंगे 960 और इदर क्या आजेगा 100 mentally is और इदर क्या आजेगा 1680 अब 100 को उटाना है तो divide कर देंगे divided by 100 कर दियेगे ये cancel हो जेगा तो इसकी जो mentally is वो क्या आजेगी इसको करेंगे solve 9.60 और इसको करेंगे तो 16.80 तो इसकी mentally is क्या आजेगी 9.60 से greater आएगी बढ़ 16.80 से less आएगी तो minimum mentally is उसकी minimum mentally is कितनी है 9.6 है और maximum जो mentally is वो इसकी कितनी होगी 16.80 होगी ये थी हमारे chapter 6 की miscellaneous exercise ओके थैंक्यू झाल झाल